नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर निखिल, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बहुत ही इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन, बहुत ही फेमस मेडिसिन जिसका यूज आयुर्वेदिक में और होम्योपैथिक में प्राचीन काल से इस मेडिसिन का यूज किया जा रहा है, जिसका नाम है दोस्तों Tribulus Terrestris. इसे हम हिंदी में गोखरू के नाम से भी जानते हैं। आयुर्वेदिक में गोखरू के पाउडर बनाकर इस मेडिसिन का यूज किया जाता है और होम्योपैथिक में ट्राइचुरेशन के रूप में, मदर टिंचर में और पोटेंसी के फॉर्म में इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। मैं यहाँ पिक्चर लगा देता हूं, आप इसे अच्छी तरह से देख लीजिए। इस मेडिसिन का यूज मेल जेनाइटल ऑर्गन में किया जाता है। मेल की पर्सनल प्रॉब्लम को ठीक करने के साथ साथ और भी ऐसी रिलेटेड प्रॉब्लम्स उनकी होती है जिसमें इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। आज की इस वीडियो में मैं आपको Tribulus Terrestris मेडिसिन के बारे में पूरी जानकारी दूंगा कि हमारे शरीर में आपको क्या लक्षण देखने को मिलेंगे तो हमें इस मेडिसिन का यूज करना चाहिए, किस पोटेंसी में इस मेडिसिन का यूज किया जाता है, कब तक रेगुलरली हम इस मेडिसिन का यूज करेंगे, साथ ही साथ किस मेडिसिन के साथ इसका कंपैरिजन किया जाता है। आज की इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा। यदि आप यह मेडिसिन यूज कर रहे हैं तो इस वीडियो को आप अंत तक देखें। यदि आपके लक्षण मैच करते हैं तो इस मेडिसिन का आप यूज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, देर ना करते हुए इस वीडियो को शुरू करें। वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप हमारे चैनल पे नए हैं, यदि आप हमारे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो रेड कलर की बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बेल आइकन की घंटी को प्रेस करें ताकि सभी लेटेस्ट मेडिसिन की अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए दोस्तों, बात करेंगे Tribulus Terrestris मेडिसिन के बारे में। दोस्तों, यह प्लांट किंगडम की मेडिसिन है और यह हमारे पूरे शरीर में असर करती है। इसका यूज आयुर्वेदिक में और होम्योपैथिक में प्राचीन काल से इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। दोस्तों, जिसे हम हिंदी में गोखरू के नाम से जानते हैं, मैं यहाँ पिक्चर लगा देता हूं, आप इसे अच्छी तरह से देख लीजिए। दोस्तों, सबसे पहले हम यदि बात करें वेलमार्क यूनो सिम्टम की, तो इसका यूज शुक्राणुओं को बढ़ाने के लिए किया जाता है, स्पर्म काउंट को बढ़ाने के लिए किया जाता है। यदि आपका वीर्य बहुत ज्यादा पतला हो गया है, पानी से जैसा पतला हो गया है, तो इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। यदि आप इंपोर्टेंसी के शिकार हो गए हैं, आप को बहुत ज्यादा वीकनेस आ गई है, बहुत ज्यादा कमजोरी आप महसूस करते हैं, तो इस मेडिसिन का उसमें यूज किया जाता है। टेस्टोस्टेरोन लेवल को बढ़ाने के लिए इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। इसका यूज डिस्यूरिया में किया जाता है, जब पेशेंट्स को ड्रॉप बाय ड्रॉप यूरिन होती है, यूरिन पास करने से पहले और यूरिन पास करने के बाद पेशेंट्स को बहुत ज्यादा जलन होती है, यूरिन पास करने में पेशेंट्स को बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होती है, तब इस मेडिसिन का यूज उसमें किया जाता है। दोस्तों, यह मेल जेनाइटल ऑर्गन में बहुत ही अच्छा काम करती है। जिन पेशेंटों की मास्टरबेशन की हिस्ट्री रही है और बहुत ज्यादा वह दुबले पतले हो गए हैं, गाल उनके पिचक गए हैं, गाल पिचकने के कारण बहुत ज्यादा वह बुढ़ापे के जैसे दिखने लगे हैं, आंखें अंदर चली गई है और पेशेंट्स को हमेशा नाइट फॉल्स की प्रॉब्लम होती रहती है, तो उसमें इस कंडीशन में इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। दोस्तों, यह बॉडी बिल्डिंग में इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। यह naturally तरीके से टेस्टोस्टेरोन लेवल को बूस्ट करती है, और टेस्टोस्टेरोन लेवल को बढ़ाने के लिए इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। जो भी पेशेंट्स बॉडी बिल्डिंग करते हैं, अपनी मसल्स को ग्रोथ करना चाहते हैं, बॉडी बनाना चाहते हैं, तो naturally तरीका से इस मेडिसिन का यूज मदर टिंचर फॉर्म में किया जाता है। मदर टिंचर फॉर्म में किस तरह से करना है, पोटेंसी के फॉर्म में किस तरह से करना है, कब तक रेगुलरली यूज करेंगे, किस तरह से रिपीटेशन करेंगे, पूरी जानकारी वीडियो के लास्ट में आपको बताऊंगा। साथ ही साथ एक मेडिसिन के साथ इसका कंपेरिजन किया जाता है, जो वीडियो के साथ में मैं आपको बताते चलूंगा। तो आप अच्छी तरह से यह समझ गए होंगे कि टेस्टोस्टेरोन लेवल को बढ़ाने के लिए इस मेडिसिन का यूज किया जाता है, बॉडी बिल्डिंग में इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। जब पेशेंट्स की मास्टरबेशन की हिस्ट्री रहने के कारण पेशेंट्स का जो है वीर्य बहुत ज्यादा पतला हो जाता है, पेशेंट्स धीरे धीरे करके इंपोर्टेंसी का शिकार हो जाता है, पेनिस में पूरी तरह से ढीलापन आ जाता है, कड़कपन बिल्कुल भी नहीं आता, तो उस कंडीशन को ठीक करने के लिए इस मेडिसिन का उसमें यूज किया जाता है। साथ ही साथ इस मेडिसिन का यूज प्रीमेच्योर इजुकुलेशन की प्रॉब्लम्स को ठीक करने के लिए किया जाता है। जब पेशेंट्स को बहुत ज्यादा ईडी की प्रॉब्लम्स हो जाती है, काफी मेडिसिन उन्होंने यूज कर ली है और पेशेंट्स को आराम नहीं आ रहा है, जैसे कैलेडियम उसने यूज कर ली है, न्यूफर ल्यूटियम उसने यूज कर ली है, सेलेनियम मेडिसिन पेशेंट ने यूज कर ली है, लाइकोपोडियम मेडिसिन पेशेंट ने यूज कर ली है, फिर भी पेशेंट्स की यह प्रॉब्लम्स ठीक नहीं हो रही है, उस कंडीशन को ठीक करने के लिए Tribulus Terrestris मेडिसिन का यूज किया जाता है। साथ ही साथ पेशेंट्स को जो शुक्राणुओं की कमी हो जाती है तो एक बार जरूर लैब में आप जाके टेस्ट करवा लीजिए कि शुक्राणुओं की आपको कमी तो नहीं हो गई है जिसके कारण पेशेंट को यह प्रॉब्लम हो रही है, तो उसमें यह बहुत ही अच्छा काम करती है। या इसका बेलमार्क की नोट सिम्टम है कि शुक्राणु की कमी पेशेंट्स में हो जाती है जिसके कारण पेशेंट्स धीरे धीरे करके ईडी की प्रॉब्लम्स पेशेंट को होने लगती है और कड़कपन बिल्कुल भी नहीं आता, तो उसमें इस मेडिसिन का यूज किया जाता है, बहुत ही अच्छा काम करती है। दोस्तों, फिजिकल वीकनेस में इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। जब भी पेशेंट बहुत ज्यादा वीक महसूस करता है, चाहे वह मेंटली हो चाहे वह फिजिकली हो, तब इस मेडिसिन का उसमें यूज किया जाता है। बॉडी उनकी डेवलप नहीं होती, जो कुछ खाते हैं वह बहुत ज्यादा कमजोर होते हैं और परफॉर्मेंस अच्छी तरह से नहीं कर पाते। जब भी वह परफॉर्मेंस करना चाहते हैं तो कुछ टाइम के लिए वह परफॉर्मेंस करते हैं, फिर से पेनिस उनका ढीला हो जाता है। काफी चेष्टाओं करने के बाद भी इरेक्शन प्रॉपर तरीके से नहीं आते, तो उस कंडीशन में Tribulus Terrestris मेडिसिन का यूज किया जाता है। यह इसका एक गोल्डन सिम्टम है, बहुत ही अच्छा काम करती है। टेस्टिस सिकाटी के साथ इसकी तुलना की जाती है। टेस्टिस सिकाटी जो है ट्राइचुरेशन के फॉर्म में बनाई जाती है, जो शुक्राणु को बढ़ाने के लिए भी इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। जब स्पर्म काउंट बहुत ज्यादा कम हो जाते हैं तो टेस्टिस सिकाटी का मेडिसिन का भी यूज किया जाता है। और जो Tribulus Terrestris है, इस मेडिसिन का यूज भी शुक्राणुओं को बढ़ाने के लिए किया जाता है। जब वीर्य बहुत ज्यादा पतला हो जाता है और पेशेंट फर्टाइल नहीं कर पाता, इंपोर्टेंसी का पूरी तरह से शिकार हो जाता है, तो साथ ही साथ डामियाना का मदर मदर टिंचर यदि पेशेंट्स यूज करें Tribulus terrestris terrestris के मेडिसिन के साथ तो बहुत ही अच्छा काम करती है। दोस्तों, स्पर्मोटोरिया के केस में यह बहुत ही अच्छा काम करती है। जिन पेशेंटों को भी स्पर्मोटोरिया की प्रॉब्लम्स है तो वह मदर टिंचर फॉर्म में यूज कर सकते हैं। यदि हम मेडिसिन लेने का तरीका आपको बताएं तो इस मेडिसिन का यूज ज्यादातर मदर टिंचर फॉर्म में किया जाता है। इसका यूज गुनगुने पानी में एक कप के साथ 20 बूंद सुबह, 20 बूंद दोपहर में, 20 बूंद रात में कंटिन्यू कम से कम चार महीने तक इस मेडिसिन का यूज किया जाता है मदर टिंचर के फॉर्म में। यहाँ पोटेंसी के फॉर्म में भी आती है, मैं यहाँ पिक्चर लगा देता हूँ, आप इसे अच्छी तरह से देख लीजिए। थर्टी फॉर्म में इस मेडिसिन का यूज किया जाता है, चार बूंद सुबह, चार बूंद दोपहर में, चार बूंद रात में। डायरेक्ट आपको टंग डोज लेना है, इस बात का विशेष ध्यान रखना है। पच्चीस दिन तक इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। यदि आप आगे इस मेडिसिन का यूज करना चाहते हैं तो डॉक्टर की सलाह से ही आप इस मेडिसिन का यूज करें। 200 पोटेंसी में इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। जब भी पेशेंट्स को 200 पोटेंसी में मेडिसिन दी जाती है तो दिन में एक ही बार इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। रेगुलर 25 दिन तक यूज किया जाता है। बार बार इस मेडिसिन का रिपीटेशन नहीं किया जाता, नहीं तो रिजल्ट बिल्कुल भी आपको देखने को नहीं मिलेंगे। मेडिसिन यूज करते समय कुछ परहेज अवश्य किए जाते हैं, जैसे खटाई का सेवन नहीं किया जाता, दही मही का सेवन नहीं किया जाता, कच्ची प्याज और कच्चा लहसुन साथ में यूज नहीं करना है, तो रिजल्ट्स बिल्कुल भी नहीं कर नहीं मिलते इसके हमें देखने को। जो पेशेंट्स अल्कोहल का यूज कर रहे हैं तो अल्कोहल यूज करने के साथ ही साथ इस मेडिसिन का बिल्कुल भी आपको यूज नहीं करना है, इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना चाहिए। यदि इस तरह के आप आ, सेवन कर रहे हैं तो रिजल्ट्स आपको बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलते।
दोस्तों, होम्योपैथिक मेडिसिन यूज़ करते समय हमें कुछ परहेज अवश्य करने चाहिए। जब भी हम मेडिसिन यूज़ करते हैं तो कच्चा प्याज, कच्चा लहसुन, नींबू, खटाई, आम, नींबू का अचार, गुपचुप वगैरह हमें यूज़ नहीं करनी चाहिए, क्योंकि ये जो खटाई होती है हमारी जो मेडिसिन यूज़ हम जो करते हैं उसके पावर को कम कर देती है। जिस तरह से आपने मेडिसिन यूज़ करी है 200 पोटेंसी, 1 एम पोटेंसी, 30 पोटेंसी जो हम मेडिसिन यूज़ करते हैं तो उसके पावर को यह कम कर देती है। इसलिए हमें परहेज होम्योपैथिक मेडिसिन यूज़ करते समय अवश्य करने चाहिए ताकि हमें बेहतर से बेहतर और अच्छे से अच्छे रिजल्ट्स मिल सके। आशा करता हूं दोस्तों यह वीडियो आपको अच्छा लगा है। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक करें, रेड कलर की बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन की घंटी को जरूर प्रेस करें ताकि सभी लेटेस्ट मेडिसिन की अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।